हर बार मैं आपसे दिल की बाद प्यार से बोलता हूँ पर आज कसम से इतनी खुंदक आ रही है न कि कुछ गलत से अपनागर मुझसे निकल जाए तो मुझे माफ करें पर दिमाग हिल गया कर कुछ लोगों का कि क्या हो गया लोग किसको लॉकडाउन का मतलब समझनी आ रहा लॉकडाउन का मतलब होता है घर पर रहो घर के भीतर रहो परिवार के साथ रहो सड़क पे तफ्री करने के लिए निकल ना जाओ बड़े बादूर बन रहे हो आप लोग भार जाके यह सब धरी की धरी रह जाएगी यह सब आपकी बादूरी सब इधरी रह जाएगी खुद भी हस्पिताल जाओगे और अपने परिवार वालों को भी साथ ले जाओगे मा बैन बाप बीवी सब के सब पहुंच जाएंगे कोई नहीं बचेगा अगर ध्यान नहीं रखोगे यार अकल का इस्तमाल करो हाथ जोड़ के कह रहा हूं मैं फिल्मों में स्टंट करता करता हूँ गाड़िया उड़ाता हूँ हलिकॉप्टर से लड़ लटकता हूं बहुत कुछ करता हूं पर सच में कह रहा है जान सुकी हुई है मजाख नहीं है इस तरह ये बिमारी के सामने सबकी हालत बुरी हो पूरी दुनिया की हालत बुरी है अपने परिवार के हीरो बन सकते हो तुम लोग जिन्दगी के खिलाडी बनो सिर्फ घर पे रहो बस घर पे रहो जब तक सरकार के रिए घर पे रहो इससे आपकी जान बची रहेगी आपके परिवार की जान बची रहेगी करोना के खिलाफ जंग छिड़ चुकी है हमें इसे हराना है इस डिजीज को हराना है कोई चॉइस नहीं हमारे पास बाकी अगर कोई लड़ाई होती कोई जंग होता तो मैं आप लोगों से कहता है चलो उठो वीरो सेने को लड़ो लेकिन ये जंग इसके लिए मैं आप लोगों को कहूँगा हाथ दो के सरफ घर पे बैठे रहो बस बैठे रहो चुप चाप अंदर ही रहो जब तक सरकार नहीं कहती है बाहर मत आओ मैं फिर आऊँगा आप लोगों से पूछने की कि आप लोग खिलाडी बने हो या बेवकूफ बने हो गर पे रहो देने बाद